हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर विक्रांत आज आपको बताऊंगा फीवर के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फीवर को मेडिकल टर्म में पायरेक्सिया या हाइपरथर्मिया के नाम से जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फीवर क्या होता है। अगर बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल से अधिक है तो इसका मतलब है आपको फीवर है। फीवर को मेज़र करने के लिए thermometer का यूज़ किया जाता है। डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस के अनुसार अगर बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो या 99 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा हो तो उसे फीवर की कैटेगरी में रखा जाता है। फीवर कोई बीमारी नहीं है, बल्कि यह एक सिम्टम है, एक संकेत है जो बताता है कि हमारे शरीर में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा हुआ है। अब इन्फेक्शन या तो वायरल के कारण, बैक्टीरियल के कारण, पैरासाइटिक के कारण या फंगल इन्फेक्शन के कारण हो सकता है। अब फीवर के कॉमन Symptoms की बात करी जाए तो फीवर आने के बाद आपको ठंड लगना, कमज़ोरी आना, सर में दर्द होना, बदन में दर्द होना, जॉइंट्स में पेन होना। फीवर में एसोसिएटेड Symptoms होते हैं सर्दी, खांसी, दस्त लगना, पेट में दर्द, भूख न लगना और ज़्यादा पसीना आना। अब अगर वार्निंग साइन की बात करें, अगर आपको फीवर के साथ साथ सीने में दर्द, पेट में दर्द, सांस फूलना, सर में दर्द, वॉमिटिंग, बेहोशी या दौरा पड़ना, इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो इसे निगलेक्ट ना करें। जल्द से जल्द एमडी फिजिशियन डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब बात करते हैं फीवर को घर में कैसे मैनेज करें। सबसे पहले डॉक्टर सजेस्ट करते हैं rest. Second is hydration. Fever में डिहाइड्रेशन की कमी हो जाती है, इसलिए 8 से 10 गिलास पानी पीना जरूरी होता है। तीसरा है पैरासीटामोल टैबलेट। अगर पैरासीटामोल टैबलेट लेने के बाद टेम्परेचर नॉर्मल नहीं होता है तब ठंडे पानी की पट्टी रखकर उसे मैनेज किया जाता है। लास्ट में है टेम्परेचर मॉनिटरिंग करना। अब जानते हैं फीवर के पेशेंट को क्या खाना चाहिए। पेशेंट को तरल पदार्थ और हल्का भोजन देते रहना चाहिए, जैसे पानी, चाय, दाल का पानी, सूप, छाछ, जूस, मूंग दाल की खिचड़ी, उपमा, दलिया इत्यादि। अब जानते हैं फीवर से कैसे बचा जा सकता है। फीवर आने के कॉमन कारण होता है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन से कैसे बचना चाहिए? अपना इम्यून सिस्टम अच्छा रखना चाहिए, अच्छी स्वच्छता बनाए रखनी चाहिए, बीमार लोगों के संपर्क से बचना चाहिए, मच्छर के काटने से बचना चाहिए। आज हमने देखा फीवर के Symptoms का सही एनालिसिस करके एक परफेक्ट डायग्नोसिस पर पहुंचा जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।